तो अभी हमें सोच विचार करना है। दिस इज एफ जो formula 700 series F A A. F A का क्या है कि GATE 2022 में इस 700 Formula से 95% क्वेश्चन आएगा। 2022 का GATE एग्जाम में जब यही आएगा तो हमें इधर उधर ज्यादा सोच विचार ना करके हमें सीधा सीधा यही करना चाहिए, इतना ही पढ़ना चाहिए। तो हमें सीधा सीधा यही पढ़ना चाहिए। अभी तो माइक मेरा ठीक है, ठीक है। तो तो good evening unique galaxy, Upendra, Abhishek Nath, Upendra. हमेशा ध्यान रखें GATE एग्जाम में less is more, less is more. आप जितना ज्यादा वास्टनेस में चले जाओगे GATE से उतना दूर चले जाओगे। इंजीनियरिंग सर्विस में मोर इज मोर, ये लेस इज मोर, GATE में less is more, engineering service में मोर इज मोर। उसमें जितना वास्टनेस लेके आओगे उतना ज्यादा आएगा मार्क्स। अब क्या होता है कि बंदा ये नहीं समझ पाता है कि GATE एग्जाम में लेस इज मोर, आपको लेस थिंग में फोकस करना है, बट उसको इतना अच्छा तरीका से करना है कि एकदम खून में घुस जाना चाहिए, तभी जाके क्वेश्चन एग्जाम सेंटर में हो पाता है। तो ये जो 700 Formula है इसी से 95% क्वेश्चन बनता है। अब सवाल है सर हमें 700 Formula दे दो और उस Formula को हम रटे एंड एग्जाम सेंटर में जाके क्वेश्चन सॉल्व करके आ जाएंगे, कुछ भी नहीं होगा। तो फिर पहले उस Formula का यूज करने का Algorithm समझना है, और Algorithm इसलिए समझना है कि हमें डेटा चेंज करता रहेगा फिर भी हम क्वेश्चन सॉल्व कर पाए, फिर हम उसका एप्लीकेशन भी करेंगे। जब ये तीन चीज इकट्ठा हो जाएगा आपको गेट्स, GATE में, GATE में तोप बनने से कोई नहीं रोक सकता।
तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है, सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है अमित, सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है कि हमें क्या करना है ना, हमें हमेशा हमें क्या करना चाहिए ना, हमें हमेशा क्या करना चाहिए ना, ऑलवेज जो है लेस इज मोर, हम लेस टॉपिक में फोकस करें एंड उसको बहुत अच्छा तरीका से करें, ये सोच विचार करना है। हमारा थोड़ा एटिकेट्स है, we have to complete that. तो सबसे पहले ध्यान रखें कि Unacademy का जो 2023 आरोहण बैच है उसमें शुरू हुआ है फ्लूइड मैकेनिक्स, यानी इससे, बट इसमें अगर खुश रहो 10 live कोड यूज करोगे 10% डिस्काउंट आपको मिलेगा। वार्स इंग्लिश बैच है उसमें भी फ्लूइड मैकेनिक्स शुरू हुआ है, खुश रहो 10 live कोड यूज करोगे तो 10% डिस्काउंट मिलेगा। आपका स्पेशल प्राइस वीक है, this is the price you can buy now. And for plus courses आप खुश रहो 10 live कोड यूज करोगे तो सारे कोर्स में आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा। अगर आप आइकॉनिक कोर्स में जाओगे उसमें भी खुश रहो 10 live कोड यूज करोगे सारे कोर्स में आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। बट ये ध्यान रखिए अभी प्राइस हाइक होगा तो बी फर्स्ट। Unacademy एक फ्री डाउट सेशन करता है, फ्री फ्री डाउट सेशन करता है, अनलिमिटेड डाउट आप आस्क कर सकते हो, पूछ सकते हो। उसके लिए Unacademy ऐप डाउनलोड करें एंड उसके बाद डाउट सॉल्यूशन सेक्शन में जाए, वहां से जाके आप आपका जो भी डाउट है उसका फोटो खींचे, फोटो खींच के सेंड करें, आपको वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा। एंड Unacademy कॉम्बैट 19 का तो हो चुका है, उसके बाद फिर होगा, एवरी संडे होता है, उसमें स्कॉलरशिप मिलता है। चलो ये आपका पूरा कहानी है जो आपको समझ में आ चुका है। तो now I am going to my topic. 57 formula तक हमारा काल हो गया था। मुकेश, अभिषेक 57, रजनीश खुश हो ना? 57 Formula तक हमारा काल हो चुका था। लेकिन एक बात मैंने आपको हजार बार बोला, लैक्स बार बोलना चाहिए और आपका भी खून में घुसना चाहिए। There is no doubt in app search, आप सर्च देखो किरण, किरण बात ध्यान रखे कि आपको जो जिसको भी बंदा को थ्योरी ऑफ फेलियर नहीं पता, तो मैंने कल डिस्कस कर रहा था थ्योरी ऑफ सक्सेस क्यों है, इसलिए प्रीवियस जो वीडियो है वो देखना, इसका प्रीवियस जो वीडियो है वो देखना, क्योंकि अगर आपने वो नहीं देखा तो ये पता नहीं चलेगा भाई थ्योरी ऑफ फेलियर है क्या चीज। क्योंकि धरती में कभी भी किसी भी मटेरियल का, अगर कभी भी किसी भी मटेरियल के बारे में अगर हमें जानकारी चाहिए, अगर हमें उसका प्रॉपर्टी चाहिए रजनीश, अगर उसका हमें प्रॉपर्टी चाहिए, हम दिवाकर क्या करते हैं, क्या करते हैं, टेंशन टेस्ट करते हैं। अब टेंशन टेस्ट कौन सा डी, वन डी। अब मटेरियल को जब अप्लाई कर रहे हो कौन सा D, two D, three D. In that case आपका ये जो वन डी का रिजल्ट है, इस वन डी का रिजल्ट को टू डी में कैसे लगाए, थ्री डी में कैसे लगाए, क्योंकि टू डी थ्री डी में टेस्ट करना पॉसिबल नहीं है।
टू डी थ्री डी में इनफाइनाइट कॉम्बिनेशन आता है। इसके चक्कर में यहाँ पे वन डी का एप्लीकेशन हमें टू डी थ्री डी में करना है। यस, वन डी का एप्लीकेशन हमें टू डी थ्री डी में करना है। तो ये बात एकदम खून में घुसे कि हमें वन डी का एप्लीकेशन टू डी थ्री डी में करना है, इसलिए अलग अलग साइंटिस्ट अलग अलग Formula दिया। जैसे सबसे पहले रैनकाइन ने क्या बोला था, सबसे पहले रैनकाइन ने क्या बोला था, उन्होंने बोला देखो हम कुछ नहीं देखेंगे, हम सिर्फ देखेंगे मैक्सिमम स्ट्रेस का न्यूमेरिकल वैल्यू। उन्होंने बोला मैक्सिमम जो स्ट्रेस है उसका न्यूमेरिकल वैल्यू, मैक्सिमम स्ट्रेस का न्यूमेरिकल वैल्यू, हम इसको छोड़ के और कुछ नहीं देखेंगे। मैक्सिमम जो स्ट्रेस है उसका न्यूमेरिकल वैल्यू छोड़ के हम कुछ भी नहीं देखेंगे, बाकी सारा दुनिया से हमें कोई मतलब नहीं है। तो उन्होंने बोला, किसने बोला, ये किसने बोला ना, ये आपका जो है रैनकाइन ने बोला। ये आपका किसने बोला ना, ये आपका किसने बोला, रैनकाइन ने बोला कि मैक्सिमम स्ट्रेस छोड़ के हम कुछ नहीं देखेंगे, मैक्सिमम स्ट्रेस छोड़ के हम कुछ भी नहीं देखेंगे, नथिंग थिंग, हम कुछ भी थिंग नहीं देखेंगे। तो इसके चक्कर में जो सिग्मा मैक्स का वैल्यू आएगा that must be less than equal to sigma Y. अगर इससे कम हुआ तो फेल नहीं होना चाहिए। उन्होंने क्या बोला, बोला देखो किधर से स्ट्रेस आ रहा है हमें उससे कोई मतलब नहीं है, किस तरफ से स्ट्रेस आया हमें जानने का जरूरत नहीं है, किस तरफ से स्ट्रेस आया हमें जानने का जरूरत नहीं है। अच्छा ये भी जरूरत नहीं है, मतलब बिल्कुल जरूरत नहीं है। तो आपका सिग्मा मैक्स जो है less than equal to sigma Y, sigma max less than equal to sigma Y जो है आपका सिग्मा मैक्स को काट ही देता हूं, बार बार आ जा रहा है। सिग्मा मैक्स जो है that less than equal to sigma Y ये होगा, sigma max less than equal to sigma Y. Yes, अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई किया तो मटेरियल का यील्डिंग नहीं होगा। अच्छा, यील्डिंग एक अलग फेल्योर है और अल्टीमेट जो है वो एक अलग फेल्योर है। मतलब ऐसे क्या है सर, दोनों में डिफरेंस क्या है? अगर किसी मटेरियल को अल्टीमेट स्ट्रेस दे दोगे दो टुकड़ा हो जाएगा, बट अगर यील्डिंग स्ट्रेस दोगे तो टुकड़ा नहीं होगा। तो बोला फिर फेल्योर कैसे बोल लो? एक आदमी को हम थप्पड़ नहीं मार रहा है तब भी रो रहा है, मतलब क्या है? एक आदमी को थप्पड़ नहीं मार रहा है तब भी, ठीक है, गुड इवनिंग अंकिता, एक आदमी को थप्पड़ नहीं मार रहा है तब भी वो रो रहा है, इसका मतलब क्या है ना, वो फेल हो चुका है। वही चीज होता है यील्डिंग में, वही चीज होता है यील्डिंग में। यील्डिंग में क्या होता है आप देखो, जैसे मान लो हमने स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम बनाया, हमने स्ट्रेस स्ट्रेन, हमने स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम बनाया, उसमें क्या होता है कि ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके होता है, यूं करके यूं होता है, होता है, होता है, ऐसे होता है। अब ये जो पॉइंट है इसके बाद हमने स्ट्रेस नहीं बढ़ा रहा है फिर भी स्ट्रेन बढ़ता जा रहा है।
अरे भाई स्ट्रेस ही नहीं बढ़ा रहा हूं, स्ट्रेस घट जा रहा है, उसके बाद भी स्ट्रेन कैसे बढ़ जा रहा है? यहाँ पे स्ट्रेस का वैल्यू 100 मेगापास्कल था, यहाँ पे 90 मेगापास्कल हो गया, उसके बाद भी स्ट्रेन का वैल्यू बढ़ता जा रहा है, तो ऐसे कैसे हो सकता है? हाँ, ये तभी हो सकता है जब मटेरियल फेल हो गया, मटेरियल फेल हो गया, मटेरियल फेल हो गया। तो इसलिए बोला जाता है कि जो यील्डिंग होने से मेटल टूटता नहीं है, यील्डिंग होने से मेटल टूटता नहीं है, नेकिंग भी नहीं होता है। अभिषेक नेकिंग भी नहीं होता है, नेकिंग तो आपका अल्टीमेट पॉइंट में जाकर होता है। जब आपने अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेस वाला पॉइंट जाओगे, यहाँ पे नेक फॉर्मेशन शुरू होता है, in this point neck formation शुरू होता है, in this point neck formation शुरू होता है, यहाँ पे नहीं होता है। तो फिर ये क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है? अगर आपने अल्टीमेट स्ट्रेस दिया, आप मेटल को रोक नहीं पाओगे, दो टुकड़ा हो जाएगा। इससे ज्यादा स्ट्रेस जरूरत ही नहीं है। इसका जो मैक्स अल्टीमेट चला गया ना, अल्टीमेट मतलब अल्टीमेट, वहां जाने के बाद नेक फॉर्मेशन शुरू होके, जो आपको वीडियो दिखा रहा था, वहां जाने के बाद नेक फॉर्मेशन शुरू होता है। एंड ऐसे जैसे देखो आपका बॉडी पहले पूरा क्रॉस सेक्शन मोटा सा है और आपने खींच रहे हो तो लंबाई बढ़ रहा है, क्रॉस सेक्शन घट रहा है, लंबाई बढ़ रहा है, क्रॉस सेक्शन घट रहा है, लंबाई बढ़ रहा है, क्रॉस सेक्शन घट रहा है। देखो लंबाई बढ़ रहा है, क्रॉस सेक्शन घट रहा है, ऐसे दिख रहा है, length is increasing, cross section घट रहा है। लेकिन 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 जैसे ये अल्टीमेट पॉइंट में पहुंच गया, अब क्या हुआ, एक पर्टिकुलर लोकेशन का क्रॉस सेक्शन घटता जा रहा है, घटता जा रहा है, घटता जा रहा है, घटता जा रहा है। अब आपको स्ट्रेस बढ़ाने का जरूरत नहीं है, जहां क्रॉस सेक्शन छोटा हो रहा है अपने आप स्ट्रेस बढ़ रहा है, जहां क्रॉस सेक्शन छोटा हो रहा है वहां अपने आप, जहां क्रॉस सेक्शन छोटा हो रहा है वहां पे अपने आप क्रॉस सेक्शन छोटा होता जा रहा है और अपने आप जो है वो स्ट्रेस बढ़ के टूट जा रहा है। तो इसके चक्कर में इंग्लिश यस युगा युगाधर बागो Yugadhar, see in case in case of yielding, in case of yielding there is, that is not failure, that is not uh, that is a failure, but that is not breaking. Breaking is another thing, breaking is another thing, and this yielding is another thing. तो यील्डिंग एक ऐसा चीज है जहां पे आप बोलोगे मटेरियल का, मटेरियल का प्रॉपर्टी खत्म हो गया, हम स्ट्रेस नहीं बढ़ा रहा है तब भी स्ट्रेन बढ़ रहा है, तो हमारा मटेरियल के ऊपर कंट्रोल खत्म हो जाता है। तब पता चला जब डक्टाइल मटेरियल में इस थ्योरी को अप्लाई करोगे, अगर आप डक्टाइल मटेरियल में इस थ्योरी को अप्लाई करोगे तो आपका जो बॉडी में मैक्स है, कौन सा बॉडी कहां बॉडी ना, तब देखना पड़ेगा आप टू डी में एंड थ्री डी में जब इसको अप्लाई करोगे, टू डी थ्री डी में जब अप्लाई करोगे, अगर टू डी में यहाँ पे सिग्मा वन सिग्मा वन आया, इसमें सिग्मा टू, इसमें सिग्मा टू आया, अगर ये हंड्रेड मेगापास्कल है, अगर ये 90 मेगापास्कल है, तो हम इसका 100 को बोलेंगे that is sigma max, and इसका जो एब्सोल्यूट वैल्यू है 100 मेगापास्कल।
यस 100 मेगापास्कल। अगर हम बोलेंगे this is sigma one, this is sigma two, this is sigma three, this is sigma one, this is sigma two, this is sigma three, अगर ये सिग्मा वन है, अगर ये सिग्मा टू है, अगर ये सिग्मा थ्री है, तो सिग्मा वन का वैल्यू अगर मान लो ये 100 मेगापास्कल है, ये आपका 50 मेगापास्कल है, ये आपका माइनस थर्टी मेगापास्कल है, तब हम बोलेंगे देखो सिग्मा का जो मैक्सिमम वैल्यू है उसका मॉडुलस वैल्यू वो आपका यहाँ पे 100 आ रहा है। और आपका मान लो ये मटेरियल है, उस मटेरियल का यील्डिंग होता है 150 में, और अच्छा 150 में यील्डिंग होता है और इसमें 100 ही मैक्सिमम आया, इसमें भी 100 मैक्सिमम आएगा, तो इस टू डी में भी फेलियर नहीं होगा, इस थ्री डी में भी फेलियर नहीं होगा। किसने बोला? किसने बोला ना, ये बोला था किसने? रैनकाइन। इसलिए इसका नाम है maximum principal stress theory. Maximum principal stress theory कि आपका बॉडी में जो मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस आएगा सिर्फ हम उसी से बात करेंगे। अब रैनकाइन ने तो बोला, रजनीश रैनकाइन ने तो बोला, बट रैनकाइन का क्या हुआ? रैनकाइन ने तो बोला, रैनकाइन का क्या हुआ? बोला रैनकाइन ने बोल दिया। फिर हमने देखा डक्टाइल मटेरियल में ये थ्योरी घटिएस्ट, मतलब एकदम वर्स्ट है, कोई इसका लेना देना नहीं है। जब बोल रहा है फेल नहीं होगा तब फेल हो जा रहा है, जब बोल रहा है फेल होगा तब फेल नहीं हो रहा है। तो ऐसे देख के लोगों ने बेहद दुखी हुआ, दुखी होके बाल पकड़ के खींचने लगा, एट दैट टाइम बाल पकड़ के खींचने लगा। तभी जाके पता चला एक ब्रिटल मटेरियल में भी देख लो, ये देखा कि ब्रिटल मटेरियल में बहुत अच्छा से मान रहा है, मतलब रैनकिन थ्योरी, ठीक है, वो मैं यार रैनकिन थ्योरी क्या हुआ कि रैनकिन ने तो बोला डक्टाइल ब्रिटिल जो जो जहां मौका मिला लगा देना। अरे भाई थ्योरी है, प्रैक्टिकल थोड़ी है, ये तो थ्योरी है, प्रैक्टिकल थोड़ी है, लेकिन लगा दिया लोगों ने, फॉर्मूला लगा दिया। अब लगा के देखा जब डक्टाइल मटेरियल में लगा रहा है इससे घटिया कोई रिजल्ट नहीं देता है। डक्टाइल मटेरियल में जब लगा रहा है इससे खराब कोई रिजल्ट नहीं देता है। और डक्टाइल मटेरियल में अगर अनलाइक स्ट्रेस में दोगे तब तो घटिएस्ट, मतलब डक्टाइल मटेरियल में अनलाइक स्ट्रेस, अनलाइक स्ट्रेस मतलब जैसे सिग्मा वन का वैल्यू अगर आपका 100 मेगापास्कल है एंड सिग्मा टू का वैल्यू माइनस पचास मेगापास्कल है, एक टेंसाइल है और एक कॉम्प्रेसिव है, तब बोलेंगे अनलाइक स्ट्रेस। अगर ये अनलाइक स्ट्रेस हुआ, अगर ये अनलाइक स्ट्रेस हुआ, मतलब अनलाइक स्ट्रेस हुआ तो डक्टाइल मटेरियल में ये रैनकाइन थ्योरी से धरती में इससे खराब कोई थ्योरी नहीं है, धरती में इससे कोई खराब थ्योरी नहीं है। डक्टाइल मटेरियल में अगर अनलाइक स्ट्रेस दे दोगे तो लाइक में भी थोड़ा प्रॉब्लम है, फिर भी थोड़ा बहुत मानता तो है, बट अनलाइक में तो पूरा दुनिया ही बदल जाता है। तब जाके पता चला डक्टाइल मटेरियल में आपका रैनकाइन थ्योरी ढंग से फॉलो नहीं होता है।
डक्टाइल मटेरियल रैंकिन थ्योरी को मानता नहीं है, बट ब्रिटल मटेरियल बोलता है नहीं मेरे तो, मेरे लिए तो ये भगवान है, मेरे लिए तो ये गुरु है, मेरे लिए तो ये महान है, मेरे लिए तो ये मोदी है। तब पता चला अच्छा अच्छा, या इसका मतलब है, इसका मतलब है कि ये तो आपका ब्रिटल मटेरियल में बहुत अच्छा से काम करेगा, ब्रिटल मटेरियल में तो बहुत अच्छा काम करेगा। तब जुगाड़ लगाया गया, धरती में कोई भी क्वेश्चन आए अगर ब्रिटल मटेरियल दे दिया, धरती में कोई भी क्वेश्चन आए अगर ब्रिटल मटेरियल दे दिया तो आपको मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी लगाना है। खोपड़ा में घुसे, खोपड़ा में घुसे, कॉन्सेप्ट क्या है? कोई भी क्वेश्चन है दे दिया भाई कास्ट आयरन का हमें डिजाइन करना है, तब आप बोलोगे देखो इस धरती में सबसे अच्छा जो थ्योरी होगा वो आपका मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी होगा। सबसे अच्छा जो थ्योरी होगा ये मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी होगा। तो हमने ये Algorithm डिस्कस कर लिया, Algorithm डिस्कस कर लिया। अब आ जाए हमारा क्वेश्चन में, आप देख के बताओ क्या करना है। From a tension test, question solve करे, खुद भी सॉल्व करे, आंसर दे, खुद भी सॉल्व करे, खुद भी सॉल्व करे, आंसर दे, होम अफेयर, खुद भी सॉल्व करे, आंसर दे। From a tension test, the yield strength of a material 200 Newton per meter square, मतलब सीधा सीधा बोलो ना सिग्मा वाई जो यील्ड स्ट्रेस है आपका, सिग्मा वाई जो यील्ड स्ट्रेस है ये 200 mega pascal. Using factor of safety to applying maximum principal stress theory of failure, failure, the permissible stress in the steel shaft subjected to torque will be. तो एग्जामिनर जब बोला मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी लगाओ तो हम मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी लगाएँगे, तब बोलेंगे, तब बोलेंगे कि हमारा जो सिग्मा, सिग्मा जो वैल्यू होगा, दैट इज सिग्मा का जो वैल्यू होना चाहिए, दैट इज मैक्स जो वैल्यू होना चाहिए, that must be equal to sigma Y divide by factor of safety. तो क्यों सर सुप्रिय, क्यों, क्यों ना आपका जो सिग्मा मैक्स का वैल्यू होगा, सिग्मा मैक्स का वैल्यू होगा वो कितना होना चाहिए ना, सिग्मा मैक्स का वैल्यू होना चाहिए this equal to factor of safety. तब, तब देखो इसका मतलब आपका जो सिग्मा मैक्स का होना चाहिए आपका 200 megapascal divide by factor of safety 2 दे रखा है, तो 100 मेगापास्कल हो जाएगा इसका answer. So answer will be D for Delhi. या चलो एवरीवन अंडरस्टैंड। लेकिन एक बात कान खोल के सुन ले, जो Algorithm मैं बताया, कोई भी क्वेश्चन में ब्रिटल मटेरियल देखते ही ये थ्योरी लगा देना। कोई भी क्वेश्चन में जैसे ही आपने ब्रिटल मटेरियल देखा ये थ्योरी लगा देना। नेक्स्ट टॉपिक हम दूसरा में चले, next formula 59। Yes we are now in 59, formula number 59, maximum shear stress theory, MSST और ट्रेस्कास थ्योरी, MSST और ट्रेस्कास थ्योरी, ट्रेस्कास थ्योरी और गेस थ्योरी और स्ट्रेस डिफरेंस थ्योरी।
यहां पे आपको मैं बताया था एक मंडल का जुगाड़ Formula है, एंड वो Formula होता है, वो Formula होता है टाउ मैक्स। मंडल का जुगाड़ Formula है tau max equal to sigma max minus sigma min divide by two. To find आपको जो फॉर ऑल केसेस, दुनिया में कोई भी केसेस है, डिजाइन का जब बात किया जाएगा, डिजाइन का जब बात किया जाएगा, ये जुगाड़ लग जाएगा। इसमें चाहे ये टू डी हो, चाहे थ्री डी हो, चाहे वन डी हो, देखो इसमें वन डी हो, टू डी हो, थ्री डी हो, आपका जो है, आपका कौन सा है, लाइक स्ट्रेसेस हो, अनलाइक स्ट्रेसेस हो, अनलाइक स्ट्रेसेस हो, दुनिया में कुछ हमें देखने का ही जरूरत नहीं है। हम सिर्फ देखेंगे अच्छा फेलियर का बात किया ना, मतलब फेलियर का बात किया, आप तीन स्ट्रेस लाओ, तीन लाना है, सिग्मा वन, क्योंकि बॉडी हमेशा थ्री डी होता है, इसके चक्कर में sigma one, sigma two, sigma three, अगर दो है तो इसका मतलब तीसरा का वैल्यू जीरो, मान लो इसका मतलब हंड्रेड, इसका मतलब माइनस पचास, तो तीसरा वाला जीरो है। मतलब ऐसा नहीं होता कि तीसरा वाला है नहीं, तीसरा डायरेक्शन है उस तरफ जीरो है, उस तरफ नहीं है मतलब जीरो है। तो हमेशा हम तीन लिखेंगे, तीन लिखने के बाद ढूंढेंगे सबसे बड़ा कौन है, सबसे छोटा कौन है। तीन लिखने के बाद ढूंढेंगे, ये Algorithm है, this is algorithm, this is algorithm. तीन लिखेंगे, तीनों लिखेंगे, लिखने के बाद ढूंढेंगे सबसे बड़ा कौन है, सबसे छोटा कौन है। अब ट्रेस्का ने क्या बोला था, ट्रेस्का, ट्रेस्का ने बोला था देखो ये जो आप टेंशन टेस्ट कर रहे हो, आपने जो टेंशन टेस्ट कर रहे हो बॉडी का, ये जो आपने टेंशन टेस्ट कर रहे हो बॉडी का, इस बॉडी में 45 डिग्री प्लेन में मैक्सिमम शियर स्ट्रेस आता है। उन्होंने बोला, ट्रेस्का ने बोला इस बॉडी का 45 डिग्री एंगल में मैक्सिमम शियर स्ट्रेस आता है। बोला अच्छा कैसे सर, कैसे सर? ना सबको पता है कि अगर वन डी का कभी बात किया जाएगा, वन डी का कभी बात किया जाएगा तो आप ऐसे करके पी फोर्स अप्लाई कर रहे हो, ऐसे करके पी फोर्स अप्लाई कर रहे हो, तो इसके साथ 45 डिग्री प्लेन में, इसके साथ 45 डिग्री प्लेन में, इसके साथ 45 डिग्री प्लेन में, 45 डिग्री प्लेन में, इस तरफ में आपका टाउ होता है maximum, that is sigma Y divide by two into sine of two into forty five degree, तो ये आ जाएगा आपका सिग्मा वाई बाई टू। तब उन्होंने बोला, ठीक है, सुप्रिया मंडल Formula, तब उन्होंने बोला, उन्होंने बोला नहीं 59 जो है बनाया था तो उसने, फिर मंडल उसमें जुगाड़ लगाया, ठीक है। मैंने, मैंने कल बताया था कि मेरा जो दिल का अरमा था कि मैं एक थ्योरी ऑफ फेलियर बनाऊंगा, लेकिन ये लोगों ने सब बना दिया ना, तो मैं कहां से बनाऊं। अब क्या करो बताओ, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस भी कंपेयर कर लिया, मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस भी कर लिया, स्ट्रेन एनर्जी, डिस्टॉर्शन एनर्जी, सारा एनर्जी कर लिया, तो मैं कहां से करूं? और उसके बाद तो कोई कंपेयर करने का चीज बचा ही नहीं, छोड़ा ही नहीं। इसके चक्कर में मुझे कोई मौका नहीं मिला, नहीं तो मेरा तो दिल का अरमा था एक थ्योरी ऑफ फेलियर मैं बनाऊंगा, लेकिन वो बनाने के लिए लोग कोई छोड़ा नहीं। तो बोला इन्होंने क्या बोला, बोला किन्होंने, कौन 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 किसने, ये जो ये जो आपका ट्रेस्का है, ट्रेस्का ने क्या बोला ना, ट्रेस्का जो साइंटिस्ट है उन्होंने बोले थे देखो आपका जो टाउ मैक्स आ रहा है that must be less than equal to tau I. Tau max आ रहा है that must be less than equal to tau I. Yes, ये बोला था किसने, ट्रेस्का। मतलब ये कहाँ का टाउ मैक्स है, मतलब ये जो आपका टू डी बॉडी है और आपका जो थ्री डी वाला एलिमेंट है, बॉडी है, इसमें अगर आपका सिग्मा वन है, इसमें अगर आपका सिग्मा टू है, इसमें अगर आपका सिग्मा टू है, इसमें अगर सिग्मा वन है, इसमें अगर सिग्मा टू है, इसमें अगर सिग्मा थ्री है, तो ए बॉडी में ढूंढो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस कितना आया। ए बॉडी में ढूंढो थ्री डी में कि भाई मैक्सिमम शियर स्ट्रेस कितना आया, ढूंढो। ए बॉडी में ढूंढो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस कितना आया। तो इस बॉडी में जो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस आएगा, इस बॉडी में जो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस आएगा उसका वैल्यू टाउ आई से कम होना चाहिए। अच्छा, फिर टाउ आई से कम होना चाहिए, टाउ मैक्स का वैल्यू टाउ आई से कम होना चाहिए। तब पता चला टाउ मैक्स का वैल्यू मंडल का जुगाड़ से sigma max minus sigma mean divide by two, and आपने देखा टाउ वाई का वैल्यू मतलब यील्ड स्ट्रेस इन द वो आपका सिग्मा वाई डिवाइड बाई तो टू टू काट दो, आप जाके बन जाता है स्ट्रेस डिफरेंस थ्योरी। इसलिए आ जाता है इसका नाम स्ट्रेस डिफरेंस थ्योरी। देखो इसमें लिखा होगा स्ट्रेस डिफरेंस थ्योरी, इसलिए लिखा जाता है स्ट्रेस डिफरेंस थ्योरी। तो मेरे हिसाब से आपको दिमाग में खून में बात घुसा, Algorithm में घुस गया। अब जाके हम सोच विचार करें, अब जाके सोच विचार करें कि which theory of failure will you will you use for aluminium component under steady loading. तो हमें पता चल गया एल्यूमिनियम एक डक्टाइल मटेरियल है, एल्यूमिनियम एक डक्टाइल मटेरियल। और आपको बताया था, आपको बताया था कि डक्टाइल मटेरियल में मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी तो गलती से भी हम नहीं लगाएँगे, इसके चक्कर में प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी तो गया। Principal strain theory and strain energy theory कभी भी अच्छा नहीं है। तो बचा क्या, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी। लेकिन यहाँ पे डाउट और एक है, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी से भी डक्टाइल मटेरियल्स में maximum distortion energy theory most appropriate है। तो अगर यहाँ पे मैक्सिमम डिस्टॉर्शन एनर्जी थ्योरी होता ऑप्शन में, तब मैक्सिमम डिस्टॉर्शन एनर्जी थ्योरी होता, अगर ये नहीं है तो ये होगा। तो first choice yes ductile material के लिए अभिषेक, डक्टाइल मटेरियल के लिए फर्स्ट चॉइस होता है हमारा, फर्स्ट चॉइस होता है कौन सा, maximum distortion energy theory. And second choice होता है हमारा मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी। जो हमारा फर्स्ट चॉइस होता है वो हमारा होता है मैक्सिमम डिस्टॉर्शन एनर्जी थ्योरी, और जो हमारा सेकेंड चॉइस होता है, इसमें जो सेकेंड चॉइस होता है, इस सेकेंड चॉइस ये आता है आपका मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी। जो आपका सेकेंड चॉइस है वो आपका होता है मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी। मतलब अच्छा, मतलब आप ऐसे बोल रहे हो कि मतलब maximum distortion theory ductile material में बहुत अच्छा है। मैंने क्या बोला था, जहां देखेंगे ब्रिटल मटेरियल, सुप्रियो, जहां देखेंगे ब्रिटल मटेरियल वहां पे क्या बोला था, आंख बंद करके मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी लगा देना। जहां देखेंगे डक्टाइल मटेरियल वहां पे सबसे पहले मैक्सिमम डिस्टॉर्शन एनर्जी थ्योरी लगा देना, वो अभी पढ़ाऊंगा नेक्स्ट टॉपिक, बट ये तो ऑप्शन में है ही नहीं, तब हमारा बात हो जाएगा मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी, उसका सेकंड चॉइस है, मतलब this is first choice, this is second choice, ये आपका फर्स्ट चॉइस, ये आपका होता है सेकंड चॉइस। बहुत सारे बंदा, ठीक है, अभी हमारा बंदा जो है शादी करने के लिए तड़प रहा है। हमारा स्टूडेंट का सबसे बड़ा जो है जनबी, सबसे बड़ा जो हमारा स्टूडेंट का, अ, लोचा है कि दे आर, अ, वेरी वेरी मतलब, मतलब शादी के लिए तड़प रहा है, अभिषेक शादी के लिए तड़प रहा है, लेकिन, लेकिन कुछ कुछ का जो है अभी कुछ कुछ मतलब ब्रेकअप हो चुका है। तो बंदा का ब्रेकअप होने के बाद दोबारा शादी नहीं, दूसरा शादी नहीं करेगा, दूसरा नहीं मतलब शादी नहीं करेगा क्या? बंदा का ब्रेकअप होने के बाद शादी नहीं करेगा क्या? तो इसका मतलब जो है वो जिसके साथ ब्रेकअप हुआ वो उसका फर्स्ट चॉइस था, पर फर्स्ट चॉइस जब नहीं मिला तो सेकंड चॉइस में जाएंगे ना। तो यहां पे हमारा क्वेश्चन है डक्टाइल मटेरियल के लिए हमारा फर्स्ट चॉइस था मैक्सिमम डिस्टॉर्शन एनर्जी थ्योरी, तो वो तो हमारे पास है ही नहीं, तो है ही नहीं तो क्या करे? तो क्या जिंदगी भर क्या दाढ़ी बना के बड़-, बड़ा करते रहे, आगे बढ़े, तब जुगाड़ लगा नहीं। सेकंड चॉइस हमारे पास है, इसलिए तब से मैं बता रहा था फर्स्ट चॉइस सेकंड चॉइस खोपड़ा में घुस नहीं रहा है। फर्स्ट चॉइस सेकंड चॉइस है, तो यहाँ पे फर्स्ट चॉइस जो है, फर्स्ट चॉइस जो है वो आपको होगा मैक्सिमम डिस्टॉर्शन एनर्जी थ्योरी। अगर वो नहीं मिला तो आ जाएगा आपका ए, क्योंकि maximum distortion energy theory more appropriate in case of ductile material, और उससे इस एक खराब नहीं है but that is not so good, that is not so economical. आपका maximum shear stress theory that is not so economical. अब नेक्स्ट क्वेश्चन एप्लीकेशन 2, सीरियसली यहाँ पे सबकॉन्शियस में घुस गया, हाँ अब सबकॉन्शियस में भी घुस जाएगा। अब एग्जाम्पल मंडल ऐसे दे दिया ना, An axially loaded bar is subjected to normal stress इतना, the shear stress in the bar is. अब देखो अगर हम उनका बात करें, किन का बात करें, अगर हम उनका बात करें जो आपका, अ, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी, आपका टाउ का जो वैल्यू होता है वो हो जाता है आपका सिग्मा डिवाइड बाई टू, तो फोर्टी फाइव होता है।
वो तो 45 डिग्री होता है। हाँ 45 डिग्री में होता है तो क्वेश्चन भी तो ऐसी है। Actually shear stress in the bar वो तो अलग अलग लोकेशन में अलग होगा। एग्जामिनर का दिल का तो समझो, एग्जामिनर का दिल का अरमा समझो। एग्जामिनर को पूछने का इच्छा था मैक्सिमम शियर स्ट्रेस, क्योंकि अलग अलग प्लेन में अलग अलग होगा ना। बट ऐसे ही एग्जामिनर का दिल का आरमा समझ के हमें आंसर देना होता है, दिल का आरमा समझ के ही आंसर देना होता है, क्योंकि एग्जामिनर ऐसे ही डेटा उल्टा सीधा देता रहता है। तब जाके हम बोलेंगे भाई सिग्मा बाई टू कर दो, तो tau y equal to sigma y by two होता है अकॉर्डिंग टू ट्रेस्कास थ्योरी। तो इसके हिसाब से आपका आ जाएगा 173 डिवाइड बाई टू, तो 173 डिवाइड बाई टू कौन सा आया, बी फॉर बॉम्बे। तो ये आपको पता चल गया कैसे क्वेश्चन सॉल्व करना है। नेक्स्ट एप्लीकेशन, एप्लीकेशन थ्री, बहुत भर भर के एप्लीकेशन आता है इसका, इसका भर भर का आता है। Application three, A machine element is subjected to following biaxial state of stress, sigma x का वैल्यू 80 मेगापास्कल, सिग्मा y का वैल्यू इतना, टाउ x का वैल्यू। देखो ऐसा भी एग्जामिनर होता है हमारा देश में जिसको बाईएक्सियल स्ट्रेस के बारे में बात आन, पता नहीं कि भाई शियर स्ट्रेस नहीं होता है, ये actually complex state of stress. चलो माफ कर दो। If the shear strength of the material is 100 megapascal, shear strength मतलब आपका जो टाउ वाई है, मटेरियल का जो टाउ वाई है, जो आपका शियर स्ट्रेंथ, जो शियर स्ट्रेंथ का वैल्यू दे दिया, दिस इज टाउ वाई, जो शियर स्ट्रेंथ है this is equal to tau y, जो टाउ वाई का वैल्यू है वो कितना दे दिया गया ना, टाउ वाई का वैल्यू दे दिया गया आपका, अ, वन हंड्रेड मेगापास्कल, 100 मेगापास्कल। आप बोल रहा है factor of safety as per Tresca maximum shear stress theory. अब यहां पे लाएगा हमारा पूरा Algorithm. भाई हमें तो सिग्मा वन बता दो, हमें सिग्मा टू बता दो, हमें सिग्मा थ्री बता दो, तभी हम बात कर पाएंगे। Principal stress one, principal stress two, principal stress three, but ये जो डेटा है यहां से दो निकलेगा, सिग्मा वन सिग्मा टू, तब ठीक है सिग्मा वन सिग्मा टू का वैल्यू पता किया जाए। आप बोलोगे सिग्मा वन टू होता है sigma x plus sigma y divide by two plus minus root over sigma x minus sigma y divide by two इसका whole square plus tau x y का होल स्क्वायर। यस यस ठीक है, yes yes Ankita thank you. आप क्वेश्चन सॉल्व किया जाए, आप डेटा पुट करो, डेटा पुट करो, मिल जाएगा कितना है। डेटा पुट करो कि आपके सामने जो देखा जा रहा है, आपके सामने जो देखा जा रहा है क्या होगा ना, इसके सामने तो आपको जो सोच विचार करना है, आपके सामने क्या हो रहा है ना, बोला देखो सिग्मा एक्स का जो वैल्यू दिया गया सिग्मा एक्स, चलो अब देखते हैं कैसे चल रहा है कि नहीं।
हाँ नाउ इट्स ओके। तो आप देखो सिग्मा एक्स का जो वैल्यू है वो कितना है, वो आपका 80 plus 20 divide by 2 plus minus root over ये आपका 80 माइनस 20 डिवाइड बाई 2 इसका whole square plus tau S Y का स्क्वायर प्लस टाउ एस वाई का स्क्वायर। तो टाउ एस वाई का स्क्वायर कितना है ना, 40 का स्क्वायर। अब पता चला सिग्मा वन का वैल्यू हो रहा है कितना, 100। एस अभिषेक, सिग्मा वन का वैल्यू हो रहा है 100 मेगापास्कल, सिग्मा टू का वैल्यू आ रहा है 0 मेगा, सिग्मा थ्री तो जीरो ही होगा, पता नहीं ये दोनों मिला, बाकी तो है नहीं तो जीरो, बाकी तो है नहीं तो जीरो, बाकी है नहीं तो जीरो, और है नहीं मतलब ऐसे है नहीं मतलब क्या है, है नहीं मतलब जीरो। तब पता चला ये जो दोनों है ये सिग्मा मिनिमम है और ये जो है ये आपका सिग्मा मैक्सिमम है, ये आपका सिग्मा मैक्सिमम है, ये दोनों सिग्मा मिनिमम है। अच्छा फिर मंडल का जुगाड़ लगा दो, मंडल का जुगाड़ लगा दो। तो हमारा बॉडी में टाउ मैक्स कितना आया, बॉडी में आ गया sigma max minus sigma mean divide by two, ये आपका जाएगा hundred minus zero divide by two, पचास मेगा पास्कल आया। अब आपका थ्योरी क्या है ना, थ्योरी बताता है, थ्योरी क्या है, थ्योरी बताता है दैट इज टाउ वाई का value less than equal tau max का value less than equal to tau Y होगा। मतलब टाउ मैक्स का वैल्यू, मतलब टाउ मैक्स का value equal to tau Y divide by factor of safety होगा। या टाउ मैक्स का value equal to tau Y divide by factor of safety होगा। तो टाउ मैक्स का वैल्यू कितना है, 50 मेगापास्कल। टाउ मैक्स का वैल्यू कितना है, 50 मेगापास्कल। टाउ वाई का वैल्यू कितना है आपका 100 मेगापास्कल। ये फैक्टर ऑफ सेफ्टी कितना है पता नहीं, मिल गया 2। हाँ हाँ सर 2 ही दिख रहा है। क्या क्या शुभम, शुभम पूरा खोबड़ा में घुसा, two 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 two. Yes, we cannot use tau max formula sir. Sir can we use uh, not use tau max formula? Yes, tau max formula किरण हमने यूज किया tau max formula, हमने टाउ मैक्स Formula यूज किया किरण, ऐसे हमने डायरेक्टली यूज किया two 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 Upendra, हमने directly tau max formula use किया, बट आपको लग रहा है मैंने यूज नहीं किया, बट बिल्कुल यूज किया भाई, टाउ मैक्स वाला Formula यूज किया। आप देखो ना, जो हमारा टाउ मैक्स है, टाउ मैक्स है that is less than equal to tau Y होता है, टाउ वाई होता है। तो आपने टाउ मैक्स क्या किया, sigma max minus sigma mean divide by two करो, और आपका टाउ वाई कितना है, sigma Y divide by two. लेकिन टाउ वाई का यहाँ पर डायरेक्ट वैल्यू दिया हुआ है, देखो टाउ वाई का डायरेक्ट वैल्यू दिया है कि सी आर स्ट्रेंथ, देखो आपका मेटल में सी आर स्ट्रेंथ दे दिया, तो इसके चक्कर में टाउ वाई का डायरेक्ट वैल्यू दिया था, इसका जरूरत ही नहीं है, आपका टाउ वाई का टाउ वाई हो जाएगा। आप ये ग्रेटर देन इक्वल टू को इक्वल कर दो, इसमें फैक्टर ऑफ सेफ्टी आ जाएगा। तो ऐसे करके जुगाड़ लगाया हमने, कोई नया कुछ नहीं किया, नया कुछ भी नहीं किया।
क्लास भी एक्सेल सीट में ऐड कर दो, सोम, सोम मेंस वाला क्लास भी नहीं, वो तो ऑलरेडी एडेड है, अभी से को ऑलरेडी एडेड है। सोम का मेंस का जो क्लास है ऑलरेडी उसमें एडेड है, उसमें तो पूरा आपका दुनिया एकदम मतलब दुनिया का जो जो डाउट है सोम का वो खत्म कर देगा। जो बंदा मेरा सोम का मेंस का क्लास किया उसका जिंदगी में सोम रिलेटेड कोई डाउट ही नहीं बचेगा, क्योंकि उसमें जो एकदम एक्सट्रीम लेवल में जाके सोच विचार हो सकता है वो किया गया। लेकिन यस, वो तभी करे पहले आपका सोम में सफिशिएंट नॉलेज हो, तभी मेंस का क्लास अटेंड करे। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन फोर, फोर फटाफट क्वेश्चन सॉल्व करो, टाइम नहीं है, फटाफट क्वेश्चन सॉल्व करो। The principal stresses at a point of a critical section is sigma 1 इतना, सिग्मा 2 इतना, सिग्मा 3। मैं बार बार बोला था कोई भी क्वेश्चन देखे हम बोलेंगे सिग्मा 1 60 मेगापास्कल हमें दिख रहा है, 60 मेगापास्कल हमें दिख रहा है, सिग्मा 2 का वैल्यू 5 मेगापास्कल हमें दिख रहा है एंड सिग्मा 3 का वैल्यू माइनस फोर्टी मेगापास्कल हमें दिख रहा है। ओ हो हो, ऐसा है। तो ये हमारा सिग्मा मैक्स है, ये हमारा सिग्मा मैक्स है, ये हमारा सिग्मा मीन है, ये हमारा सिग्मा मैक्स है, ये हमारा सिग्मा मीन है। For the material of component, for the material of the component, the ये टेंसाइल यील्ड स्ट्रेंथ इतना है, ठीक है। According to the maximum shear stress theory the factor of safety, हम सीधा जुगाड़ लगाएँगे कि हमारा मंडल का जुगाड़ क्या बता रहा है इस Formula में, मंडल्स Formula क्या बता रहा है, in this case Mandal's formula क्या बता रहा है, मंडल्स Formula बता रहा है आपका सिग्मा मैक्स, मंडल्स Formula बता रहा है सिग्मा मैक्स, ये दिक्कत कर रहा है, दिस इज क्रिएटिंग प्रॉब्लम, इसको कैंसिल करो एंड यहाँ से हम ले लेता है this is pencil, yes pencil थोड़ा सा और मोटा कर दिया जाए या तो आप बोलोगे मंडल्स कंडीशन बता रहा है sigma max minus sigma mean divide by two equal to tau y divide by factor of safety. ये जो टाउ वाई है ये sigma y by two according to, according to Tresca's theory, according to maximum stress theory आपका सिग्मा वाई बाई टू है। तब पता चला सिग्मा मैक्स जो ये जो टू है इसका टू कैंसिल आउट हो जाएगा, सिग्मा मैक्स कितना है sixty minus of minus forty, that must be equal to tau y, that is sigma y. Sigma y का वैल्यू कितना है two hundred divided by factor of safety, divide by factor of safety. तो कितना आया फैक्टर ऑफ सेफ्टी, कितना आया फैक्टर ऑफ सेफ्टी, कितना आया ना, यहाँ भी आपका हंड्रेड हो जा रहा है, तो आपका फैक्टर ऑफ सेफ्टी का वैल्यू हो जा रहा है टू, तो और फैक्टर ऑफ सेफ्टी टू आएगा। तो इसका मतलब आपका आंसर कौन सा आ गया, B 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 is the answer.
क्या ये खून में घुसा कैसे जुगाड़ लग रहा है? मैंने बोला था two D, three D, one D, धरती में जो डी आ जाए हमेशा मंडल का ये Formula काम कर जाएगा, लेकिन हमेशा तीन स्टेज लिखना। सिग्मा वन कितना है, सिग्मा टू कितना है, अगर सिग्मा थ्री नहीं है वो जीरो है, जो नहीं है वो जीरो है, जो नहीं है वो जीरो है, जो भी नहीं है वो मतलब जीरो है। तो आपका जीरो है तो उसको जीरो लगा के हमने मैक्सिमम मिनिमा चेक कर लेंगे। एंड उसके बाद this is the last application of this of this formula, this is the last application Rajneesh, last application of this formula. At a critical point of the component, the state of stress sigma x, sigma y and tau xy. Actually sigma xy लिखो और tau xy लिखो, एक ही बात है। And the all other stress component are zero. The yield strength of the material is this, sigma y दे दिया, factor of safety on the basis of maximum shear stress theory. आप पहले बोलेंगे हमें सिग्मा वन टू निकालना है, तो आपका sigma x plus sigma y divide by two plus minus root over sigma x minus sigma y divide by two, इसका whole square plus tau x y का होल स्क्वायर। तो अकॉर्डिंग टू दिस, इसके हिसाब से आपका सिग्मा एक्स कितना है हंड्रेड मेगापास्कल प्लस ए कितना है two twenty megapascal divide by two plus minus root over ये आपका कितना है hundred megapascal minus two twenty megapascal divide by two, इसका whole square plus tau x y eighty का होल स्क्वायर। तो ऐसे करके मिल जाएगा। आप जाके पता चला अच्छा, आप जाके पता चला अच्छा, इसके हिसाब से सिग्मा वन कितना मिला बताओ, सिग्मा वन कितना मिला अकॉर्डिंग टू दिस आपका सिग्मा वन का वैल्यू कितना मिला, व्हाट इज सिग्मा वन, आपका सिग्मा वन मेरे हिसाब से two hundred sixty, two hundred sixty mega pascal, ठीक है। सिग्मा टू कितना मिला ना, सिग्मा टू मिल गया that is equal to, that is equal to sixty mega pascal. Sigma three कितना मिला, बोला है ही नहीं, मतलब है ही नहीं तो क्या हुआ, जीरो है भाई, है नहीं सब मतलब नहीं है, नहीं तो जीरो है, है नहीं का मतलब नहीं है, नहीं मतलब जीरो है, है नहीं मतलब है नहीं जीरो है। तो आप देखो कि इसके केस में क्या होगा कि आपका सिग्मा थ्री है नहीं तो है नहीं तो जीरो है। आप जाके ये दिख रहा है सिग्मा मैक्स और ये दिख रहा है सिग्मा मीन, और अगर तीसरा में चला गया आउट ऑफ प्लेन चला जाएगा भाई, ये by default out of plane चला जाएगा, और ये आपका live स्ट्रेसेस है तो आउट ऑफ प्लेन जाएगा, ये दोनों live stress out of plane जाएगा, मतलब जाएगा, लेकिन हमारा मंडल का जुगाड़, मतलब मंडल का जुगाड़ काम करेगा बट आउट ऑफ प्लेन जाएगा। कैसे ना, आपका जो टाउ मैक्स यहाँ पे होगा, टाउ मैक्स जो आपका टाउ मैक्स यहाँ पे होगा that is equal to sigma max minus sigma mean divide by two, sigma max divide by sigma mean divide by two होगा। तो इसके हिसाब से आपका टाउ मैक्स जो होगा, tau max, That must be equal to tau y divided by factor of safety. Yes, tau y divided by factor of safety. तो अकॉर्डिंग टू दैट आपको जुगाड़ लगाना होगा। टाउ मैक्स आपका sigma max 260 minus zero sigma mean divide by two, that is equal to tau y आपका सिग्मा वाई डिवाइड बाई टू होता है, आपका सिग्मा वाई डिवाइड बाई टू होता है। अगर सिग्मा वाई का वैल्यू आपको दे दिया गया यील्ड स्ट्रेस 468, तो 468 डिवाइड बाई टू कर दो, ये आपका हो जाएगा 400, 468, ये आपका हो जाएगा 468 डिवाइड बाई टू कर दो, divide by factor of safety. तो फैक्टर ऑफ सेफ्टी कितना है, what will be the factor of safety, what will be the factor of safety, factor of safety जगह 1.8। जितना लोगों ने मंडल जुगाड़ ना लगा के पहले टू टू कुछ 2.41 बता रहे थे, गलत हो गया। एक खोबड़ा में घुसे तब से मैं एक Algorithm बता रहा हूं और एक मंडल्स का Formula भी बता रहा हूं कि जो Algorithm मैं बताया कि अगर आपका सिग्मा वन सिग्मा टू आया तो सिग्मा थ्री है नहीं तो जीरो है। कभी सिग्मा वन सिग्मा थ्री आया, सिग्मा टू है नहीं तो जीरो है, जो नहीं है तो जीरो है ना। बट वो लिखना पड़ेगा, वो लिखना पड़ेगा, फिर चेक हो सकता है कौन सा मैक्सिमम कौन सा मिनिमम है। ऐसे दो से चेक थोड़ी होगा, तीसरा तीसरा कहाँ गया भाई? बॉडी तो आपका जो, जो भी बॉडी में आप अप्लाई कर रहे हो तो थ्री डी है। आपने जिस मटेरियल का बात कर रहे हो मटेरियल तो थ्री डी है ना, थ्री डी है ना चीज, ये थ्योरी नहीं है, प्रैक्टिकल है। फेलियर क्यों हो रहा है? प्रैक्टिकल है तो अपना फेलियर हो रहा है। तो इसके चक्कर में यहाँ पर पास सिग्मा थ्री नहीं है तब भी जीरो देखना पड़ेगा। तो ये चार जो पांच हमने एप्लीकेशन लेकर आया इसलिए लेकर आया, चार नंबर में मैं दिखाया था सिग्मा वन भी है, सिग्मा टू भी है, सिग्मा थ्री भी है, तो आपको कुछ सोचना नहीं है। बट ये पांच नंबर एप्लीकेशन में हमने दिखा दिया भाई सिग्मा वन सिग्मा टू है, they are like stresses. Like मतलब है ए भी टेंसाइल ए भी टेंसाइल, इसलिए लाइक स्ट्रेसेस, ए भी टेंसाइल ए भी टेंसाइल, इसलिए लाइक स्ट्रेसेस है, ठीक है, इसलिए लाइक स्ट्रेसेस है। इसके चक्कर में आपका लाइक स्ट्रेसेस के केस में आपका मैक्सिमम स्ट्रेस है आउट ऑफ प्लेन में आ रहा है, तो ये आपका आउट ऑफ प्लेन में आ रहा है, आउट ऑफ प्लेन मतलब कौन सा प्लेन आप देखो वन के साथ थ्री में आ रहा है, जो आपका स्ट्रेस वन के साथ टू में है बट वन के साथ थ्री में आ जा रहा है मैक्सिमम स्ट्रेस, मतलब कोई दिक्कत नहीं है, मैक्सिमम स्ट्रेस उसमें आ गया। तब जाके हमने ये जुगाड़ लगाएंगे, तब जाके इसका फैक्टर ऑफ सेफ्टी मिलेगा 1.8। क्या खून में घुसा बात, थ्योरी ऑफ फेलियर में आउट ऑफ प्लेन होगा? नहीं नहीं, ऐसा कोई बात नहीं मयंक, मयंक ऐसा कोई बात नहीं, थ्योरी ऑफ फेलियर ये खुद से ही आएगा, आउट ऑफ प्लेन होगा कि इन प्लेन होगा, आपको कुछ नहीं करना है। मंडल का जुगाड़ से खुद से ही आएगा, ये आउट ऑफ प्लेन में होना है कि इन प्लेन में होना है, खुद से ही हो जाएगा, आपको कुछ करना नहीं है। सिर्फ Algorithm फॉलो करे, तीन लिख लेना, तीनों लिख लेना। जब भी ये मंडल का Algorithm फॉलो करे, मंडल का जुगाड़ फॉलो करे, इस जुगाड़ फॉलो करने से पहले तीन स्टेज हमारे सामने देखना चाहिए, तभी हम मैक्सिमम बोलेंगे, दो से नहीं तीन से, दो से नहीं तीन से, तीसरा नहीं है तो जीरो है, तीसरा नहीं है तो जीरो है। डेली क्लास होती है आपकी, yes yes PK civil daily class होता है एंड ये हमेशा यही टाइम होता है, हमेशा यही टाइम होता है। आउट ऑफ प्लेन का मीन्स, जैसे सुरेश, सुरेश देखो आउट ऑफ प्लेन का मीन्स क्या होता है ना, हमारा वन एंड टू प्लेन में स्ट्रेस था, बट वन एंड थ्री प्लेन में जाके आपका मैक्सिमम स्ट्रेस आया, इसलिए बोलेंगे आउट ऑफ प्लेन। एक्चुअली ऐसा होता है कि हमारा बॉडी इस टाइप का है, एक बॉडी बना के ही दिखाता है, जस्ट ए मिनट, ये देखो, ये हमारा बॉडी है, ये हमारा एलिमेंट है, ऐसे एलिमेंट है, ठीक है, ऐसे थ्री डी है। अब एलिमेंट तो ऐसे थ्री डी है, एलिमेंट तो ऐसे थ्री डी है ना, एलिमेंट ऐसे थ्री डी है। अब स्ट्रेस आपका दो ही है, स्ट्रेस तीसरा नहीं है। मैं स्ट्रेस बना के दिखाता हूं, स्ट्रेस आपका दो ही है, स्ट्रेस तीसरा नहीं है। तो क्या हुआ, क्या हुआ कि आपका ये जो एलिमेंट है ये थ्री डी है, ये थ्री डी है, इसमें ऐसे करके आपका सिग्मा वन काम कर रहा है, ऐसे करके आपका सिग्मा टू काम कर रहा है, ये आपका सिग्मा वन सिग्मा टू ऐसे काम कर रहा है ऐसे। बट तीसरा प्लेन है ना, उसमें स्ट्रेस नहीं है, उसमें स्ट्रेस नहीं है। बट ये वन टू के साथ, ये जो वन टू है, ये वन टू प्लेन में मैक्सिमम स्ट्रेस ना होके जिसमें स्ट्रेस नहीं है, ये जो आपका तीसरा वाला प्लेन में स्ट्रेस नहीं है, वो वन थ्री में जाके स्ट्रेस प्लेन में हो रहा है, इसलिए इसका नाम होगा आउट ऑफ प्लेन। स्ट्रेस कहाँ है? वन टू प्लेन में है। ये आपका सिग्मा वन है, आपका सिग्मा टू है, तीसरा वाला जीरो है, लेकिन आपका वन के साथ थ्री में जाके मैक्सिमम से स्ट्रेस आ रहा है, इसलिए इसका नाम होगा आउट ऑफ प्लेन, क्योंकि वो जिस प्लेन में स्ट्रेस है उस प्लेन में ना होके उसके साथ नाइन्टी डिग्री में हो रहा है, जिस प्लेन में स्ट्रेस है उसके साथ ना होके उसका नाइन्टी डिग्री में आ रहा है, इसलिए इसका नाम होता है उसका अदर प्लेन में आ रहा है, ठीक है, उसका अदर प्लेन में आ रहा है इसलिए, ठीक है, ठीक है दिवाकर, आप पता चल रहा ना जुगाड़, ठीक है, पता चल रहा ना जुगाड़। दुनिया में डिजाइन करने का इससे आसान तरीका और नहीं है जो मंडल का जुगाड़ से आता है। और ये जो in plane out of plane का कहानी है, मंडल पूरा सॉल्व भी कर रखा है, मैंने पूरा सॉल्व कर रखा हूं, दुनिया में कभी भी हमें कोई डाउट नहीं होगा। हम तीन लिखेंगे बस, एक ही जुगाड़ बार बार होता है, तीन लिख लेना, तीनों लिख लेना, नहीं है तो जीरो, जो नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, जो नहीं है तो दैट इज जीरो। अब जाके हमारा एक होता है maximum strain energy theory, this is different, ठीक है। डीजे लगा के नाचो उपेंद्र, डीजे लगा के नाचो, एकदम क्लियर। अब जाके, अब जाके क्या होता है, अब जाके, अब जाके क्या होता है, मैक्सिमम स्ट्रेन एनर्जी थ्योरी, ये हेज थ्योरी है, maximum strain energy theory Hayes theory है। उन्होंने बोला, उन्होंने बोला कि अगर आपका बॉडी एनर्जी एब्जॉर्ब किया और वही बॉडी जब टेंशन टेस्ट कर रहे थे तब एनर्जी एब्जॉर्ब किया। जैसे देखो, ये जो आपका बॉडी है इसमें वन डी स्ट्रेस दे रहे थे, इस बॉडी में आपने one dimensional state of stress दे रहे थे, बताओ इस बॉडी पर यूनिट वॉल्यूम कितना एनर्जी एब्जॉर्ब किया। इस बॉडी पर यूनिट वॉल्यूम बोला कहां तक ना, यील्डिंग तक, कहां तक, यील्डिंग तक। तो यील्डिंग तक ये बॉडी आपका कितना स्ट्रेन एनर्जी एब्जॉर्ब किया, unit volume of the material, unit volume of the material कितना स्ट्रेन एनर्जी एब्जॉर्ब किया ये बताओ। तब पता चला सर यूनिट आप जो स्ट्रेन एनर्जी एब्जॉर्ब करता है बॉडी, तो ये जो आपने इस मटेरियल का टेस्ट कर रहे हो, जिस मटेरियल का टेंशन टेस्ट कर रहे हो, इसमें one dimensional state of stress आपने अप्लाई किया, वन डी, ये आपका कौन सा है वन डी, ये आपने टेस्ट किया ना, इसमें वन डी टेस्ट किया, इसने एनर्जी एब्जॉर्ब किया यू वाई, इसमें एनर्जी एब्जॉर्ब किया यू वाई, इसमें एनर्जी एब्जॉर्ब किया यू वाई, कि इतना एनर्जी इसने एब्जॉर्ब किया, इतने एनर्जी एब्जॉर्ब किया यू वाई, मतलब कितना होगा सर? आपको पता है half into stress into strain होता है, epsilon sigma Y epsilon Y होता है पर यूनिट वॉल्यूम। अरे भाई वन डी है, बाकी दोनों तरफ में कोई स्ट्रेस, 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 स्ट्रेन है ही नहीं, बाकी तरफ में किसी में स्ट्रेस है ही नहीं, ती-, ती-, तीसरा है, तीन है बट कोई है ही नहीं। मतलब इसमें सिग्मा वन का वैल्यू सिग्मा वाई है, सिग्मा टू का वैल्यू जीरो है, सिग्मा थ्री का वैल्यू भी जीरो है, ओनली सिग्मा वन है, सिग्मा टू का वैल्यू भी जीरो है, सिग्मा थ्री, बाकी दोनों तरफ में आपने स्ट्रेस ही नहीं दिया, फोर्स ही नहीं दिया ना। अब ये जो स्ट्रेस है, स्ट्रेन है, वो सिग्मा बाई, तब देखा जाएगा half into sigma Y into sigma Y divide by. अब बताओ अगर वन डी होगा, वन डी होगा, स्ट्रेन क्या होगा? उधर वाला स्ट्रेस बाई। आपको अगर किसी डायरेक्शन का स्ट्रेन निकालना है, उधर वाला stress by E minus mu into बाकी उधर वाला by E minus mu into बाकी उधर वाला बाई ई। अब ना तो ये है ना तो ये है, तो क्या होगा? ये जो आपका वाई है, एप्सिलॉन वाई है, तो सिग्मा वाई बाई ई होगा ना, हाँ वही होगा। तो इसका मतलब क्या होगा ना, sigma Y square divide by two E per unit volume इतना स्ट्रेन एनर्जी एब्जॉर्ब कर लिया। मान लो इसने एब्जॉर्ब कर लिया, इसने एब्जॉर्ब कर लिया hundred joule per millimetre cube. तो इस मटेरियल को जिसका आपने टेंशन टेस्ट किया, मेरा डायग्राम उतना अच्छा नहीं बना यहाँ पे, यहाँ पे देखो, जब आपने टेंशन टेस्ट कर रहे थे, जब आपने टेंशन टेस्ट कर रहे थे, ठीक है, जब आपने टेंशन टेस्ट कर रहे थे, जब आपने टेंशन टेस्ट कर रहे थे तो उसमें पर यूनिट वॉल्यूम, जब आपने टेंशन टेस्ट कर रहे थे उसमें पर यूनिट वॉल्यूम क्या हो रहा था, ये बात ध्यान रखिए। जब हम टेंशन टेस्ट कर रहे थे उसमें, जब हमने टेंशन टेस्ट कर रहे थे उसमें पर यूनिट वॉल्यूम जो स्ट्रेन एनर्जी आप जब किया वो आपका U Y square by two E that is equal to हमने मान लिया hundred joule per metre cube, unit volume तो इतना एब्जॉर्ब किया। अब आपने चले गए टू डी थ्री डी, अब चले जाओ टू डी थ्री डी, आपने टू डी थ्री में चला गया तो हमारा टू डी है, तो टू डी में इस तरफ में सिग्मा वन बैठा है, इस तरफ में सिग्मा वन बैठा है, इस तरफ में सिग्मा टू बैठा है, इस तरफ में सिग्मा टू बैठा है, ये आपका टू डी। अगर थ्री डी बोलोगे, थ्री डी में इस तरफ में बैठा है सिग्मा वन, इस तरफ में बैठा है सिग्मा टू, इस तरफ बैठा है सिग्मा थ्री।
ये थ्री डी। आप बोला इसमें करो चाहे इसमें करो, बताओ आपका बॉडी पर यूनिट वॉल्यूम कितना स्ट्रेन एब्जॉर्ब किया। तब पता चला इसका half into sigma one epsilon one plus half into sigma two epsilon two plus half into sigma three epsilon three कर दो। अगर मान लो टू डी, टू डी में सिग्मा थ्री नहीं है, आप जैसे ही किया तब जाके आ गया one by two E into sigma one square plus sigma two square plus sigma three square minus two mu into sigma one sigma two plus sigma two sigma three plus sigma three sigma one, ये होता है। ठीक है शुभम, आप बताओ अगर इसका वैल्यू, इसका वैल्यू जो मेटल आप जब किया इसका वैल्यू 90 जूल पर मिलीमीटर क्यूब है, क्या फेलियर होगा बताओ? आप जब वन डायरेक्शन में टेस्ट कर रहे थे तब उसका यील्डिंग होने के लिए, तो इसका यील्डिंग होने के लिए आपको 100 जूल पर मिलीमीटर क्यूब एनर्जी देना पड़ा था। ये झेला था तब यील्डिंग हुआ था, इसका जब इतना एनर्जी दिया था तब यील्डिंग, यील्डिंग हुआ था, यील्डिंग हुआ था, इसका जब एनर्जी दिया था तब यील्डिंग हुआ था। लेकिन इसी मटेरियल को जब टू डी में अप्लाई किया, जब थ्री डी में अप्लाई किया, तब पता चला तो टोटल मिला के, टोटल मिला के 90 जूल पर मिलीमीटर क्यूब आ रहा है, 90 जूल पर मिलीमीटर क्यूब आ रहा है। क्या इस मटेरियल का फेलियर होगा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? तेल कम है। क्यों नहीं होगा? तेल कम है। मतलब तेल कम है मतलब एनर्जी नहीं है तो कहां से फेल होगा? इस मटेरियल का फेल होने के लिए 100 जूल, यील्डिंग होने के लिए 100 जूल पर मिलीमीटर क्यूब एनर्जी चाहिए, और आपने दिया 90 जूल पर मीटर क्यूब, कहां से फेल होगा? तेल ही कम है। अब पता चला फिर फेल नहीं होगा। तो हेज ने क्या कॉन्सेप्ट लगाया ना, उन्होंने बोला कि ये जो कॉन्सेप्ट है यू जो आपका बॉडी में आया that must be less than equal to U I. I am sure पहली बार धरती में मंडल से चीज का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। I am sure पहली बार इस धरती में आपको ये चीज का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि ये मैक्सिमम स्ट्रेन एनर्जी थ्योरी है क्या चीज। उन्होंने बोला कि देखो, हेज ने बोला कि ये जो आपका बॉडी को जब आपने टू डी में थ्री डी में अप्लाई किया तो 90 जूल पर मिलीमीटर क्यूब, 90 जूल पर मिलीमीटर क्यूब एनर्जी आया, इतना मिला। और अगर इसी मटेरियल को आप टेंशन टेस्ट करते हो तब 100 जूल पर मीटर क्यूब देते हो तब यील्डिंग होता है। तो क्या यील्डिंग होगा? मतलब तेल कम है, एनर्जी कम है, कहां से यील्डिंग होगा? यील्डिंग नहीं होगा। तो कंडीशन क्या है ना, कंडीशन है कि U must be less than equal to U I, तो आपका बॉडी सेफ है, आपका मटेरियल फेलियर नहीं होगा, आपका बॉडी सेफ है, आपका मटेरियल फेलियर नहीं होगा। ठीक है, आप जाके आयुष बोल रहा है फर्स्ट टाइम सोम में इतना क्लियर हुआ। देखो सोम डिजाइन दुनिया में कहीं से भी पढ़ लो, सोम डिजाइन दुनिया में कहीं से भी पढ़ लो, ये सब कॉन्सेप्ट किसी को आता होगा ढंग से तब ना बताएगा।
हेस ने कैसे बनाया था भाई, वो पीएचडी करने का विषय है। हेस ने कैसे थ्योरी बनाया था वो हमें पहले पढ़ पढ़ के घुसा तब जगह पता चला ऐसे बनाया था। उन्होंने बोला ये जो आपका 90 जूल पर ये आ रहा है, 90 आए, मान लो 80 आ जाए, 80 जूल पर मीटर क्यूब आ जाए, मतलब तब भी फेल नहीं होगा। अगर 70 जूल पर मीटर क्यूब आ जाए मतलब तब भी फेल नहीं होगा। अगर ये 100 जूल पर मीटर क्यूब आ जाए तो मतलब तब तो आपका फेल, फेलियर होगा। अगर 110 जूल पर मीटर क्यूब आ जाए तो मतलब तेल ही निकल जाएगा, कुछ बचेगा ही नहीं। क्लियर हुआ विषय दिवाकर, एकदम क्लियर हुआ विषय? तो ये बात हो रहा है यूआई आर रेजिलियंस नहीं है, this is not resilience. Rajni, Rajni से रेजिलियंस नहीं है, ये यील्डिंग हुआ भाई, यील्डिंग, यील्डिंग फेलियर नहीं है, यील्डिंग इज नॉट फेलियर। हजार बार बोला था yielding not fracture, yielding is a failure but it is not fracture, क्योंकि ये ऐसा है। तब बात बताओ कि आपको अगर हेज थ्योरी अप्लाई करना है तो आपको कैसे याद करना होगा। आप बोलोगे यू का वैल्यू जो आपका बॉडी में आएगा that must be less than equal to U I. तो यू का value one by two E into sigma one square plus sigma two square plus sigma three square minus two mu into sigma one sigma two plus sigma two sigma three plus sigma three sigma one, ठीक है, that must be less than equal to U I. तो ये होता है half into sigma Y square by E. मतलब अच्छा, तो one by two one by two दोनों से काट दो, काटने के बाद ये बन गया आपका थ्री डी का फॉर्मूला। अब एग्जाम सेंटर में कोई लोग ना धुआं निकालता है कि सर ये जो इस तरफ में आपका फॉर्मूला है, ये जो सिग्मा वाई है उसका स्क्वायर होगा कि नहीं होगा हमें क्या पता। राइट साइड में कभी स्क्वायर नहीं होता है, कभी स्क्वायर होता है। बताओ इसका यूनिट मेगा पास्कल का स्क्वायर होगा, तो इस तरह में भी मेगा पास्कल का स्क्वायर होगा, इसका मतलब जो है सिग्मा वाई का स्क्वायर होगा। ये एक सीरीज इंटरव्यू क्वेश्चन की भी आ, जा, आ, चाहिए आप, आपसे। यस यस, पहले ये नहीं, पहले अभी GATE हो जाए उसके बाद करूंगा, GATE का रिजल्ट आ जाए तब करूंगा, तब वो भी करूंगा पूरा, ठीक है, उसमें करूंगा। अभी जैसे एक दिन कराया था उसके लिए, अभी वो करूंगा। पहले खोपड़ा में घुसे जुगाड़ को, पहले खोपड़ा में घुसाओ, खून में घुसाओ भाई। सौरभ, आप एग्जाम सेंटर में लगता है ये सिग्मा वाई का स्क्वायर होना चाहिए नहीं होना चाहिए, हमने पढ़े थे स्क्वायर होगा, स्क्वायर होगा, स्क्वायर होगा नहीं होगा, स्क्वायर होगा नहीं होगा। अरे भाई अगर इधर में सिग्मा वाई का, का स्क्वायर होगा तो इस तरह में स्क्वायर होगा बस, नहीं तो यूनिट कैसे मैच करेगा। ये जुगाड़ है, बोला टू डी, टू डी, अगर टू डी होगा तो इसके चक्कर में सिग्मा थ्री का वैल्यू जीरो, ये सिग्मा थ्री का वैल्यू जीरो, ये सिग्मा थ्री का वैल्यू जीरो, तब पता चला अच्छा sigma one square plus sigma two square minus two mu into sigma one sigma two, that must be sigma Y का। ये जो वाई का स्क्वायर होगा ये डाउट नहीं होना चाहिए, ये स्क्वायर का डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है, दिल गदगद हो गया अभिषेक, ये स्क्वायर का डाउट नहीं होना चाहिए। अगर यहाँ पे स्क्वायर है यहाँ पे स्क्वायर ही होगा, नहीं तो यूनिटी मैच नहीं करेगा, इसके चक्कर में ऐसे जुगाड़ लग जाएगा।
अब ये थ्योरी पहले बनाया था किसने? ये थ्योरी पहले बनाया था किसने? हेज ने। हेज ने बनाया था मैक्सिमम स्ट्रेन एनर्जी थ्योरी। उसके बाद उन्होंने देखा ये ना तो डक्टाइल मटेरियल ठीक से बात कर रहा है, ना तो डक्टाइल मटेरियल ठीक से इससे मैच कर रहा है, और ना तो ब्रिटल मटेरियल ठीक से मैच कर रहा है। तब जाके बोला इस थ्योरी का हम अप्लाई तभी करेंगे अगर एग्जामिनर बोला, नहीं तो हम खुद से कभी नहीं करेंगे। क्या Algorithm हुआ? क्या Algorithm हुआ? अभी Algorithm क्या हुआ? इस क्वेश्चन, क्वेश्चन में अगर लिखा होगा, क्वेश्चन में अगर लिखा होगा, एग्जामिनर लिख के देगा, एग्जामिनर लिख के देगा कि भाई इसमें, इसमें maximum strain energy theory apply करो तभी करना, नहीं तो खुद से कभी भी मैक्सिमम स्ट्रेन एनर्जी थ्योरी मत लगाना। क्या क्लियर हुआ विषय? ये क्लियर हुआ विषय पूरा Algorithm? जैसा आपको बोला था ब्रिटल मटेरियल देखते ही कौन सा थ्योरी लगा दोगे? Maximum principal stress theory. Ductile देखते दो जुगाड़ बताया था, फर्स्ट चॉइस सेकंड चॉइस, भूल मत जाना अभी इतना जल्दी। डक्टाइल ब्रिटल मटेरियल देखते ही क्या बोला था? ब्रिटल मटेरियल देखते ही सबसे पहले आपका कौन सा आ जाएगा? Maximum principal stress theory. Ductile material देखते ही बोला था उसका first choice second choice. Ductile material का जो था फर्स्ट चॉइस सेकंड चॉइस, कहां चला गया पता नहीं, उसमें फर्स्ट चॉइस सेकंड चॉइस है, वो बोला था फर्स्ट चॉइस सेकंड, थोड़ा सा इधर साइड से छुप छुप गया। बट अगर कोई भी मटेरियल चाहे डक्टाइल होगा नहीं तो ब्रिटल होगा, उसमें बाय डिफॉल्ट आप एक थ्योरी नहीं लगा सकते, क्योंकि एक कोई भी मटेरियल में ढंग से फॉलो नहीं होता है, इसलिए क्वेश्चन में एक जन को लिख के देना पड़ेगा तभी हम यूज करेंगे, नहीं तो हम खुद से यूज नहीं करेंगे। क्लियर हुआ विषय? अब इसका Algorithm भी हमने बता दिया। अब चलो ओ थ्योरी, चले चलो ओ थ्योरी जिसका बहुत दिन से तमन्ना था, एंड इसमें जितना स्टार लगा सकते हो लगा दो, जितना स्टार लगा सकते हो लगा दो, क्योंकि स्टार स्टार में इसको भरपूर कर दिया जाए, क्योंकि सबसे ज्यादा आज तक यही आया है, यही आता है, यही आएगा। एंड ये डक्टाइल मटेरियल के लिए नंबर वन, डक्टाइल मटेरियल के लिए नंबर वन थ्योरी है maximum strain energy theory, maximum distort, maximum shear strain energy theory, maximum distortion energy theory. इसका शियर स्ट्रेन एनर्जी भी बोलता है कभी कभी, shear strain energy, strain energy नहीं। अभी जो हेज थ्योरी था वो किसका था? स्ट्रेन एनर्जी थ्योरी। ये नहीं, ये शियर स्ट्रेन एनर्जी थ्योरी और distortion energy theory, shear strain energy theory और डिस्टॉर्शन एनर्जी थ्योरी। ये थ्योरी कब लगाएंगे ना, डक्टाइल मटेरियल का नंबर वन थ्योरी ये है, बट डक्टाइल मटेरियल के लिए दूसरा ऑप्शन भी है, that is maximum shear stress theory, वो भी ऑप्शन है। तब पता चला जो डिस्टॉर्शन एनर्जी एब्जॉर्ब करता है, मतलब कौन एब्जॉर्ब करता है सर?
डिस्टॉर्शन एनर्जी कौन एब्जॉर्ब करता है? अगर आपका बॉडी ऐसा होगा कि आपने एक आपका बॉडी में सिग्मा वन बैठा है, सिग्मा टू बैठा है, तो ये आपका टू डी बॉडी है। अगर आपका बॉडी में three D state of stress बैठा है, सिग्मा वन बैठा है, सिग्मा टू बैठा है, सिग्मा थ्री बैठा है, ये थ्री डी बॉडी है, तो ये जो मटेरियल है ये यू यू डी, यू डी मतलब है पर, पर unit volume, पर यूनिट वॉल्यूम the material, इतना इतना amount of distortion energy absorb किया। कौन सा होता है distortion energy sir? That is shear stress strain, shear strain energy. कितना शियर स्ट्रेन जब जब किया ना, तीनों स्ट्रेस मिला के, ये तीनों स्ट्रेस मिला के आपका UD, that is the formula, इतना अमाउंट ऑफ डिस्टॉर्शन। अगर आप ढंग से देखोगे यहाँ पे टू म्यू नहीं है, अगर ध्यान से देखोगे टू म्यू नहीं है, यहाँ पे टू म्यू दे देते तो स्ट्रेन एनर्जी हो जाता। ये टू म्यू जैसे यहाँ से हटा देंगे, टू म्यू को हटा के वन कर दो, टू म्यू को हटा के वन कर दो, आपका जो स्ट्रेन एनर्जी था वही शियर स्ट्रेन एनर्जी हो जाएगा। टू म्यू को हटा दो, जैसे देखोगे टू म्यू हटा दिया, जो स्ट्रेन एनर्जी था वो आपका शियर स्ट्रेन एनर्जी हो जाएगा, तब जाके शियर स्ट्रेन एनर्जी हो जाएगा। And this is the formula. इसी को जुगाड़ लगा के बोला एक काम करता है, इसको टू से यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो, two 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 घुसा दो, अब जाके ऐसे बन जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे वन बाई ट्वेल्व जी गायब हो गया, और अगर बोला अच्छा यहाँ पर ट्वेल्व जी होगा, तब पता चला अच्छा इसका मतलब आपका जो वन प्लस सिक्स ही है, आपको पता है ई का मतलब कितना आता है, ई का मतलब होता है two G into one plus mu. तो ई सी को इधर उठाओ, इसको one by two G, one by two G equal to one plus mu divide by E. अगर इसको इंटू सिक्स करोगे, इसको इंटू सिक्स कर दो तो आपका बारह जी हो जाएगा। तो one by twelve G into this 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 this. तब पता चला अच्छा फिर ये जो Formula है यही ये Formula है, यही ये Formula है, तीनों एक ही है, तीनों एक ही है, तीनों एक ही है, एक इतना डिस्टेंस आप जब किया तो ये तीन Formula रट ले, बाकी काम हम कल कराएँगे। एंड डिस्टॉर्शन एनर्जी सबसे इंपॉर्टेंट है। टुमारो जो क्लास टाइम होगा हमारा सेम रहेगा सिक्स थर्टी से सेवन थर्टी, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब हमारा आठ से नौ, इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट मेरा जो क्लास है वो है एट टू नाइन, लेकिन एट टू नाइन जो क्लास है वो किस में होगा, नाइन थर्टी, नाइन थर्टी किस में होगा ना, वो होता है Unacademy स्पेशल क्लास, वो फ्री है, दिस इज ऑल्सो फ्री, ये भी फ्री है, you should be thankful to the Unacademy, ये फ्री में क्लास करा दे रहा है। और वो जो है उसमें होगा इन्वेंट्री कंट्रोल, इन्वेंट्री कंट्रोल, उसका दो लेक्चर हो चुका है, अभी हमारा तीसरा लेक्चर शुरू होगा। ठीक है, चलो बाय बाय, खुश रहे, जो भी डाउट है उसके लिए भी हमारे पास जुगाड़ है। ठीक है, स्पेशल क्लास में you can attend that. Inventory control के लिए दो क्लास हो चुका है, उसके बाद भी आप ज्वाइन कर सकते हो क्योंकि आपको समझ में आएगा। मंडल का।